नमस्कार, स्वागत है बच्चों आपका Self Study के channel में। और आज हम अपनी सिक्स्थ वीडियो जो हम प्रैक्टिस हमने स्टार्ट की थी प्रीवियस ईयर्स के एग्जाम को लेकर, क्योंकि हमें पता है कि आने वाले टाइम में जो SSC के एग्ज़ाम होने वाले हैं उनका कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंस है इन वीडियोस का या फिर कहीं इन एग्ज़ाम्स का जो प्रीवियस ईयर है। कोई भी मॉक टेस्ट लगाने से बेटर या फिर सबसे बेस्ट तरीका जो है आपको एग्ज़ाम का पैटर्न पता करना या अपनी तैयारी का पता करना, तो प्रीवियस ईयर से बेटर कोई चीज़ हो नहीं सकती। तो हमने हमारी 2017 की जो, जो एग्ज़ाम आए हुए थे CGL में, जो CGL के जो एग्ज़ाम थे उसको हम कर रहे हैं। ये सिक्स्थ वीडियो है। इससे पहले वाली जो वीडियो है मैंने एक अलग से प्लेलिस्ट बना रखी है SSC प्रीवियस एग्जाम करके, तो जाकर वहाँ पर आप देख सकते हैं, पांचों वीडियोस आपको वहाँ मिल जाएंगी। उसके अंदर मैंने 5 अगस्त से स्टार्ट किया था। 5 अगस्त का सिर्फ मेरे पास एक ही शिफ्ट का पेपर था तो मैंने वहाँ से आपको करवा दिया था। आज हम इस वीडियो के अंदर 9 अगस्त 2017 सेकंड शिफ्ट में हुआ एग्जाम करने वाले हैं। अच्छा, स्टार्ट करते हैं फिर। पहली ट्रिक हमारी क्या रहती है? पहली ट्रिक ये रहती है कि सबसे पहले ट्राई आप करेंगे, वीडियो को पॉज करिए और एट एटलीस्ट आप ट्राई करके देखिए कि आपको कितना हो पा रहा है, भले ही तुक्का मार लीजिए। चलिए एक बार वीडियो पॉज करिए। चलिए, उम्मीद करता हूं कि आप लोगों ने करने की कोशिश की होगी। देखिए, फर्स्ट और सेकंड क्वेश्चन है, दोनों के अंदर आप लोगों को एरर, एरर डिटेक्ट करने की कौन से हिस्से के अंदर एरर आते हैं। क्लियर, एरर आया हुआ है। पहला क्वेश्चन है, the Tata group owns many industries that are spread across the globe. Tata जो, जो टाटा सन है, जो टाटा कंपनी है, उन्होंने काफ़ी सारी इंडस्ट्रीज को मतलब हक ले, ले लिया है या फिर वो उनके ऊपर अपना हक रखती हैं जो पूरे ग्लोब के ऊपर फैली हुई हैं, पूरे ग्लोब में फैली हुई हैं। समझना जरा, मैं कह रहा हूँ कि एक एमजी मोटर्स आपने सुना होगा, एमजी मोटर्स, एमजी मोटर क्या करती है? एमजी मोटर सर गाड़ियाँ बनाती हैं। अच्छा, एमजी मोटर जो गाड़ियाँ बनाती है ना, और भी कंपनी होंगी जो गाड़ी बनाती हैं। सुजुकी, सुजुकी क्या करती है सर? सुजुकी भी गाड़ी बनाती है। तो ऐसे जो गाड़ी बनाने वाली जो वो होती है ना कंपनीज, उनको हम ऑटोमोबाइल्स इंडस्ट्री कहा जाता, कहा, कहते हैं। मतलब कि एक्चुअल में इंडस्ट्री उनको रेफर करने के लिए वर्ड यूज किया जाता है जिसमें बहुत सारी कंपनीज होती हैं जो एक पर्टिकुलर सेगमेंट का काम कर रही हैं। जैसे कोई कंपनी है, 10 कंपनी है, वो स्टील का काम कर रही है, तो हम कहेंगे कि वो स्टील इंडस्ट्रीज हैं। समझ रहे हो उस चीज का? तो ये जो इंडस्ट्री है यहाँ पर ये वर्ड गलत है। Tata group owns many company यहां पर आएगा, मैनी कंपनीज यहां पर आएगा that are spread across the across the globe. Tata group ने बहुत सारी कंपनियों के ऊपर अपना हक ले रखा है जो पूरे ग्लोब में फैली हुई हैं। तो the right answer is second, कि जिसके अंदर एरर है वो यहाँ पर सेकंड में है, यहाँ पर इंडस्ट्रीज की जगह अप्रोप्रिएट वर्ड जो है वो यहाँ पर कंपनी रहेगा। अच्छा, ये एक इंडस्ट्री वर्सेस कंपनी के अंदर आप एरर देखेंगे या फिर उनके बीच में डिफ्रेंशिएट करके देखेंगे तब आपको पता चलेगा कि यहाँ पर इंडस्ट्री नहीं कंपनी आना चाहिए। अच्छा, सेकंड आंसर पे, सेकंड क्वेश्चन पे चलते हैं। सेकंड क्वेश्चन है, she has not been to the restaurant much late. देखिए, अब यहाँ पर कह रहे हैं कि वो अभी हाल फिलहाल में रेस्टोरेंट नहीं गई है। She has not been to the restaurant much late. अच्छा, ये जो मच है ना, यहाँ पर ऑफ प्रीपोजिशन आएगी। क्यों आएगी? देखिए ऑफ प्रीपोजिशन जो होती है ना, वो या तो कोई काम हुआ है या फिर होने वाला है, उसके लिए यहाँ पर हम यूज करने वाले हैं, यूज करते हैं। तो यहाँ पर काम हो चुका है एक तरीके का। She has not been to the restaurant of late, हाल फिलहाल की बात हो रही है, तो यहाँ पर ऑफ प्रीपोजिशन यहाँ पर आएगी। तो यहाँ हो गया आपके सामने थर्ड, थर्ड के अंदर यहाँ पर एरर आ गया। अच्छा काफी बढ़िया एरर है ये वाला तो। अच्छा ऊपर वाला भी है। देखिए हमने फिफ्थ जो एग्जाम फिफ्थ अगस्त 2017 को जो एग्जाम हुआ था उसके अंदर बहुत इजी इजी आया था, नो सोनर के साथ क्या आएगा। ये जो हम देख रहे हैं ना, मैं कह सकता हूँ कि एट्थ अगस्त के बाद जो थर्ड शिफ्ट या सेकंड शिफ्ट जो स्टार्ट हुई थी ना, उसके अंदर जब एग्जाम का पैटर्न बढ़ा, या फर्स्ट शिफ्ट के अंदर काफ़ी ईजी था। देखिए नाइन्थ का नाइन्थ अगस्त में जो आया हुआ है, जिसमें सेकेंड शिफ्ट के अंदर काफ़ी अच्छा लेवल है। इवन आप इसका क्लोज टेस्ट देखेंगे वो काफ़ी अच्छा किया दिया हुआ है। तो आपको एक अंडरस्टैंडिंग अच्छी होनी चाहिए आपकी इंग्लिश के लिए। अच्छा थर्ड और फोर्थ क्वेश्चन, चलिए एक बार वीडियो पॉज करिए और करने की कोशिश करिए। उम्मीद करता हूं कि आप लोगों ने वीडियो पॉज करके एटलीस्ट अपने खुद तो ट्राई करके देखा होगा कि भैया मैं कितना पानी में हूं, क्योंकि मेरी तैयारी हो चुकी है, तो अब मुझसे कितना हो पा रहा है, कितना मुझसे इनमें मीनिंग निकाल पा रहा हूँ, कितना मैं इंग्लिश को समझ पा रहा हूँ। तो वो आप लोगों को एक तरीके का आपको आईना दिखा देगी। अच्छा थर्ड क्वेश्चन पे आते हैं, फिल इन द ब्लैंक्स है, आपके सामने चार ऑप्शन दिए हैं, यहाँ पर कौन सा ऑप्शन आएगा ये आपको डिस्कस करना है, आपको बताना है। अच्छा he could excel in his board exam only after dash very hard. Excel का मतलब है कि वो अच्छा प्रदर्शन करेगा, वो अच्छा प्रदर्शन करेगा अपने बोर्ड एग्जाम्स में only after dash very hard. भाई उसने क्या किया होगा, उसने मेहनत की होगी, उसने बहुत हार्ड वर्क किया होगा। टॉयलिंग, अरे आपको अगर मीनिंग पता है ना, आपने इसके दो नंबर इजीली ले जाने हैं। साफ साफ लर्निंग, फंक्शनिंग, कंटेनिंग, सबसे बेस्ट आंसर, सबसे बेस्ट अप्रोप्रिएट। देखिए क्या होता है कि हमारे सामने कई कई बार ऑप्शन ऐसे दिए होते हैं कि वो चारों ही ऑप्शन हमें हमें कभी लगते हैं कि यार यहाँ आ जाएंगे, यहाँ आने वाले होते हैं वो फिल इन द ब्लैंक्स में, या फिर वो इडियम्स एंड फ्रेज की, इडियम्स एंड फ्रेज नहीं, I can say that जो हम करते हैं ना पी क्यू आर एस, मुझे वो नाम याद नहीं आ रहा, पी क्यू आर एस भी नहीं होते, कौन सा होता है, हाँ एक्टिव पैसिव, एक्टिव पैसिव होते हैं। कई काफ़ी बार ऐसा होता है एक्टिव पैसिव और डायरेक्ट इनडायरेक्ट में होते हैं, उसमें चार ऑप्शन ऐसे बड़े ही सेम मिलते हैं। And that time we are very confused कि भैया अब करना क्या चाहिए, है? क्या हम करें इस चीज़ के अंदर कि कौन सा बेस्ट ऑप्शन रहेगा। तो वहां पर हमें बहुत ज़्यादा अप्रोप्रिएट ऑप्शन छांटना होता है। मेंस के अंदर ऐसा बहुत ज़्यादा हमने देखने को मिलता है, क्योंकि आ, कुछ एक इजी दे देते हैं, लेकिन पांच क्वेश्चन बड़ा ही बड़े मतलब ऐसे ऑप्शन देगा कि चारों के चारों मिलते हुए मिलेंगे। उसमें क्या करना होता है, हमें बहुत अप्रोप्रिएट ऑप्शन छांटना होता है। आ तो भले ही चारों रहे होते हैं या फिर पांच चारों के चारों ही गलत हुए होते हैं, उन चारों में से कोई भी ढंग का हमें छांट के वहां पर रखना होता है। तो इस चीज़ का ध्यान रखना, ये SSC यहाँ पर गेम खेलता है। सेम यहाँ पर है, काफियों को लगेगा यार फंक्शनिंग तो चलने नहीं लगेगा, वो लर्निंग कर रहा है वेरी हार्ड, तो ये है। तो टॉयलिंग अगर आप देखोगे ना तो बहुत अप्रोप्रिएट वर्ड है यहाँ पर, तो toiling is the right answer.
सेकंड फोर्थ क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। फोर्थ क्वेश्चन कह रहा है he dash his camera on the table. अच्छा, ये तो सबको पता चलेगा हिंदी में कि रख दिया, या उसने रख दिया था अपना कैमरा टेबल के ऊपर। अच्छा, अगर मैं यहाँ पर ऑप्शन की बात करूं तो ले और लाई तो यहाँ पर इसलिए नहीं आ सकते क्योंकि अगर आप इनको वर्ड को यूज करते हो, दोनों के दोनों वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, एंड then अगर आप वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज कर रहे हो तो यहाँ पर जो आप सब्जेक्ट देखते हो तो सब्जेक्ट सिंगुलर है, सब्जेक्ट सिंगुलर है, और आपको पता है कि सब्जेक्ट सिंगुलर होता है, वर्ब कैसी आती है, सिंगुलर आती है वहां पर उसके साथ। तो फॉर एग्जांपल ही है, ही के साथ गो आएगी या गोज आएगी, गो आएगी या गोज आएगी? अरे सर गो क्यों आएगी, गो तो प्लूरल के साथ आती है, गोज आती है। अरे आपको पता है ना वर्ब के साथ अगर एस या ई एस हम ऐड कर देते हैं तो वो उसे सिंगुलर बना देता है, सिंगुलर बना देता है, क्योंकि जब वह पैदा होती है ना तो वो प्लूरल पैदा होती है, हमें उसे सिंगुलर बना बनाना होता है। और इसका अपोजिट नाउन के अंदर होता है, नाउन जो पैदा होता है वो सिंगुलर होता है, हम उसके साथ एस ई एस लगाकर हम उसे प्लूरल बनाते हैं। दोनों ही अपोजिट हैं एक दूसरे के, ठीक है। तो यहाँ पर दोनों ऑप्शन तो वैसे कट गए, third and fourth, and second भैया इसका कोई मतलब ही नहीं है, ठीक है। तो laid is the right answer for fourth question, तो यहाँ पर लेड आएगा, क्लियर, रख दिया था। ओके, फिफ्थ क्वेश्चन पे चलते हैं। फिफ्थ और सिक्स्थ दोनों क्वेश्चन जो है हमें यहाँ पर सिमिलर मीनिंग्स ढूंढनी है, मोनोटोनस और इल्यूसिव। मोनोटोनस मैं बता देता हूँ, आप कर सकते हैं, चलिए मैं बाद में बताऊंगा, पहले आप लोग कर लीजिए, वीडियो पॉज करिए और एक बार करने की कोशिश करिए। ओके, इतना ही टाइम देता हूँ, ये वीडियो पॉज करने में इतना टाइम तो नहीं लगता। मोनोटोनस, मोनोटोनस का मतलब होता है एकदम ही यार ढीला सा बंदा यार, एकदम बोरिंग सा बंदा, कोई मजा ही नहीं आ रहा, एक ही धुन धुन चली जा रही है उसकी, हम उससे पक नहीं जाते हैं उस चीज का। मोनोटोनस, मोनो का मतलब होता है एक, एक ही धुन गाने वाला। अब एक ही धुन यार, आपने कभी सोचा हो आप लगातार एक ही सॉन्ग सुन रहे हैं सुन रहे हैं सुन रहे हैं, वो अलग बात होती है कि भैया दिल टूटा हुआ है मेरा, तो वहां पर वो वो एक अच्छा सिला दिया तो काफी टाइम अच्छा लगता है हमको, तो वो वाली बात नहीं हो रही। लेकिन एक अगर आप पर्टिकुलर एक टून एक सुनते हैं, कोई टोन सुनते हैं, तो वहां पर होता नहीं यार ये क्या पका दिया यार, कुछ बदलना यार, तो वो वाली एक फीलिंग आने लगती है मोनोटोनस कि पका दिया। तो that is right answer is dull. Dull जो यहाँ पर होएगा इसके लिए बहुत अप्रोप्रिएट, या फिर कहीं यही एक बंदा और कोई यहाँ पर बनता ही नहीं, टिमिड डरपोक होता है, अनफ्रेंडली, लस्ट लस्टी होता है, मतलब मोटा ताजा, तो यहाँ पर इसका कोई मीनिंग नहीं बनेगा। तो मोनोटोनस का जो सिमिलर वर्ड जाएगा वो जाएगा डल, क्लियर। अच्छा, इल्यूसिव, इल्यूसिव होता है भाई साहब एक तरीके का मायावी, हाँ ठीक है, एकदम हमें चौंकाने वाला, तो वो होता है। तो यहाँ पर इसका आएगा बैफलिंग, बैफलिंग का हमें चौंका देने वाला, इसका राइट आंसर यही रहेगा, ठीक है। तो ये हो गया आपके सामने सिमिलर वर्ड। अब सेवन्थ और एट्थ क्वेश्चन देख लेते हैं। सेवन्थ और एट्थ क्वेश्चन में हमें क्या करना है, अभी देखिए हमने सिमिलर मीनिंग ढूंढा है, अब हम क्या करते हैं, अब इनके अपोजिट मीनिंग ढूंढते हैं। हो गया ना हमारा मीनिंग, हमने सेम सेम खेल लिया, अब अपोजिट पे आते हैं, एक दूसरे के विपरीत चलते हैं। तो सेवन्थ जो है वो है क्लोसल। क्लोसल का मतलब होता है बहुत बड़ा, बहुत व्यापक, बहुत ही आलिशान। आलिशान का मतलब कि एक तरीके के एक कोलोसल बहुत बड़ी आ, होता है ना डायनासोर या फिर एक राक्षस, उनके लिए यूज़ किया जाता है एक तरीके का, ठीक है। कोलोसल का मतलब बहुत बड़ा होता है। मैंने ज़्यादातर इनका एक जो मूवीज देखता हूँ तो उसमें कोलोसल यूज़ करते हैं, तो वो एक जायंट डायनासोर या फिर जायंट मैं कहूँ एक, एक राक्षस के लिए यूज़ कोलोसल कोलोसल उनको लिए करते रहते हैं, जायंट कोलोसल टाइटन कहते हैं उनको। अच्छा, यहाँ पर कोलोसल का मतलब हो गया बहुत बड़ा, तो इसका अपोजिट क्या आना चाहिए? छोटा आना चाहिए ना, छोटा। तो ये मुझे लगता है कि यार हर बच्चे को आना चाहिए, टीनी टीनी हम करते रहते हैं, तो राइट आंसर इज टीनी, छोटा एकदम। अच्छा, ओप्रोब्रियम, ओप्रोब्रियम का मतलब होता है किसी का अपमान करना, किसी को मतलब बेइज्जत कर देना। अब बेइज्जत करोगे उसका विपरीत क्या करोगे भैया, उसकी प्रशंसा करोगे, adulation. Adulation is the right answer. Clear यहाँ पर, तो इसका विपरीत हो जाएगा यहाँ पर एडुलेशन। आगे चलते हैं, नाइन्थ और टेंथ जो है वो है आपको इनके इडियम्स एंड फ्रेज करने हैं। चलिए करिए एक बार। Okay, ninth all agog. All agog का मतलब, एगोग का मतलब होता है उत्सुक, उत्सुक मतलब एकदम क्यूरियस होना किसी चीज के लिए, ठीक है। तो यहां पर इसका आता है अमेज्ड। क्लियर। अच्छा, नेक्स्ट जो है not to mince matter. Mince का मतलब होता है देखिए छोटे छोटे टुकड़े करना मांस के, छोटे छोटे टुकड़े। बहुत मैंने इसके बारे में जब पढ़ा तो 1500 ईस्वी में इसको यूज़ किया जाता था, इस इस वर्ड को मतलब, या फिर कहीं इस ईडियम्स को। तो एक तरीके का आज की डेट में इसके काफ़ी सारे मीनिंग निकल के आते हैं, एक दो तो मीनिंग निकल के आते हैं। एक तो यहाँ पर हमें बताऊंगा, अरे एक जो मैंने पढ़ा उसके अंदर क्या था, नॉट टू मीन्स मैटर के मतलब होता है कि आ, किसी के मतलब डायरेक्टली मुंह पे बात बोल देना, किसी के डायरेक्टली मुंह पे बात बोल देना, तो वो वहाँ पर हम नॉट टू मीन्स मैटर का यूज़ करते हैं। और यहाँ पर क्या होता है इसका मतलब, यहाँ पर देखिए ऐसा तो कुछ है नहीं, तो हमें यहाँ पर इसका छांटना पड़ेगा, ये to speak out, to speak out politely. Clear यहाँ पर तो ऐसा कुछ होता है, हमें यहाँ पर ध्यान रखना पड़ता है कि हम क्या करें यार। अच्छा, इलेवेंथ बड़ा ईजी है, मुझे लगता है कि हर बच्चे के जिनको पता है हैज़ हैव के बाद क्या आता है वो बड़ा ईजी कर लेगा। The doctor has advise him to take take proper diet. अच्छा, करना क्या है यहाँ पे, सेंटेंस इंप्रूवमेंट करने हैं। तो यहाँ पर जो fill in the fill in the blanks जो डार्क आपको बोल्ड वर्ड्स दिए हुए हैं उनके अंदर आपको इंप्रूवमेंट करनी है। इंप्रूवमेंट है तो ठीक है, नहीं है तो आगे बढ़िए। तो इसके अंदर तो साफ पता चलता है कि हैज़ हैव के बाद आपकी थर्ड फॉर्म आती है, तो हैज़ एडवाइज्ड होगा, ये नहीं आएगा, ये नहीं आएगा, ये नहीं आएगा, तो फर्स्ट आंसर आ जाएगा। अच्छा, फोर ट्वेल्थ के अंदर क्या है, being a pleasant evening we went out for went out for a long drive on a highway. बहुत ईजी है ये, काफ़ी बार आया हुआ है, तो मैं कह सकता हूँ कि चार नंबर तो काफ़ी ईजी रहे हैं यहाँ पर। It being a pleasant evening, ये रहा एक प्लीजेंट इवनिंग, तो यहाँ पर हो गया। अच्छा, थर्टींथ एंड फोर्टीन्थ के अंदर हमें क्या है, थर्टींथ के अंदर हमें आ, हमें छांटना है कि जो आपके सामने वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन दे रखे हैं। तो round about way of speaking मतलब कि घुमा फिरा के बात करने वाला, सेंटीपीड। अच्छा, सेंटीपीड का मतलब होता है कनखजूरा। सर्कमलोक्यूशन, सर्कमलोक्यूशन का मतलब होता है यही होता है वो बंदा जो बात घुमा फिरा कर करता है। कोएर्शन का मतलब दबाव होता है। कॉन्सेंट्रिक, कॉन्सेंट्रिक का मतलब होता है गाढ़ा, ठीक है, संकेंद्रित इसकी हिंदी हो जाती है। तो circumlocution is the right answer for that round about way of speaking. अच्छा, fourteen question, fourteen question, an old unmarried woman, क्या कहेंगे उस एक अनमैरिड वुमेन को जो, जो शादीशुदा नहीं है, उस औरत को क्या कहेंगे? आ, उसे कहते हैं स्पिंस्टर। स्पिंस्टर, स्पिंस्टर का मतलब होता है एक ओल्ड के लिए भी नहीं, हम we can say that we use this word for a woman who is not married, not about his her age, it is not related to her age, but इन्होंने इन, इस, उसकी एज से रिलेट करके दे दिया, बट हम इसको एक सिंपल वे में भी यूज़ कर सकते हैं। Spinster, spinster is that, that woman या और लेडी, वो शादीशुदा नहीं है, तो उसके लिए क्या। सेप्चुजेनेरियन, सेप्चुजेनेरियन का मतलब होता है सत्तर साल वाला होता है। स्नाइपर, स्नाइपर सुना ना, स्नाइपर, काफ़ी सारे गाने भी आए हुए हैं स्नाइपर के ऊपर, भैया निशानची स्नाइपर है वो, ठीक है। अच्छा, फिफ्टीन एंड सिक्सटीन क्वेश्चन में we have to find out incorrect, incorrect word. अच्छा, स्पेलिंग दी हुई है आपको, इनकोरेक्ट छांटने की कौन सी स्पेलिंग जो है वो गलत है यहाँ पर। ऑटम, डेस्परेट is right. अच्छा, रिसिप्ट, रिसिप्ट का मतलब यहाँ पर रिसिप्ट, रिसिप्ट में यहाँ पर आई गलत दिया हुआ है, यहाँ पे R E C E I P T, the right answer is यहाँ पर थर्ड होगा, ये गलत दे रखी है, आई और ई की जो ये मिस्टेक कर रखी है इन्होंने, प्लेस बदल रखा है। अच्छा, सिक्सटीन, सिक्सटीन में है सेंचुरी, ये सही है, बिल्कुल ठीक है। फाइनेंस बिल्कुल सही है। Remember, sponsor, sponsor is the right, right answer, मतलब कि ये गलत है, ये इसलिए राइट आंसर है। स्पॉन्सर में ई की जगह यहाँ पर ओ आना था, S P O N S O R, okay clear. यहाँ पर फिफ्टीन और सिक्सटीन, देखिए ये वाली चीज़ें ना आपकी इंग्लिश इन्हेंस कर देती हैं, आप समझ पाते हो कि हमें आ, कैसे पेपर को अटेंड करना है, तो ये वाली ईजी होती है। अच्छा, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें आती हैं पी क्यू आर एस, काफ़ी सारे बच्चों के डाउट इसी में रहते हैं कि P Q R S how we do, कैसे भी हम करेंगे, हमें कैसे करना होगा। तो करने का तरीका यही है कि जितना आप रीडिंग करते हैं ना, तो बेस्ट तरीका वही है कि आप रीडिंग करिए। इसके, इसके कोई, कोई ट्रिक नहीं होती, ट्रिक छोटी मोटी होती है, जैसे मैं करवाता आ रहा हूँ, आप देख लीजिए पी क्यू आर एस, यहाँ पर आप देखिए वर्ड में क्या दे रखा है, पी भी दे रखा है, क्यू भी दे रखा है, एस दे रखा है, क्यू दे रखा है, यानी आपका पहला सेंटेंस आर से तो स्टार्ट होगा नहीं, या तो पी से होगा या क्यू, क्यू से होगा या एस से होगा। अच्छा, पी पे देख लेते हैं, पी कहता है however our environment also need some help from all of us to get maintained as usual to nourish our life forever and to never ruin our life. देखिए हावर हमें क्या जरूरत होती है कि हमारे एनवायरनमेंट को भी हमारी जरूरत होती है। देखिए आल्सो, ऑल्सो का मतलब यहाँ पर भी है, तो यानी ऑलरेडी इसकी कहीं ना कहीं डिस्कशन इसका हो चुका होगा, ठीक है। अच्छा, क्यों कहता है it give us all things which we need, need to it, it यहाँ पर अगर ये प्रोनाउन यूज कर रहे हैं, किसके लिए यूज कर रहे हैं, पहले तो कहीं ना कहीं जिक्र हुआ होगा ना उस चीज़ का, तो ये हो गया यहाँ पर। अच्छा, यहाँ पर आर होगा नहीं तो ये चीख चीख के बोल नहीं रहा यार मैं ही आऊँगा। And environment include all the natural resources which surround us to help in number of ways, ठीक है। हमारा जो एनवायरनमेंट होता है वो सभी से मिलकर बना हुआ होता है जो हमारे सराउंडिंग में होते हैं। हावर our environment की हमारी भी जरूरत होती है कि हम उसे सही रखें, हमारी लाइफ उससे सही रहे, हम उसे, हमारी लाइफ उसे इफेक्ट होता है, हमारी लाइफ उससे बर्बाद ना हो। तो यहाँ पर ये चीख चीख के बोल रहा है कि मैं आऊँगा, मैं आऊँगा यहाँ पर, क्लियर। तो ये जितने भी आप यूज़ करेंगे ना इन सब चीज़ों को, रीडिंग आप, अ, हैबिट डालेंगे तो ये चीज़ें हो जाती हैं उससे, क्लियर। तो ये हो गया आपके सामने 17। अच्छा एटीन पे चलते हैं, एटीन तो वो भी है, पी क्यू आर एस है। अच्छा करने की कोशिश करिए, ओके चलिए कोशिश करते हैं अब हम। हाँ आप, आप देखेंगे पी आर आर पी, यानी पी से बनेगा या आर से बनेगा, ये तो हमें देखना ही है। तो एस और क्यू का तो कोई पंगा है नहीं, पी पे देखते हैं। The starting point can be the experience of a minority within society generally और even the experience of a group of people within a progressive social movement which does not live up to progressive agenda in every past and every respect. अच्छा, एक स्टार्टिंग पॉइंट ये भी हो सकता है, या ये भी, अ, एक स्टार्टिंग पॉइंट हो सकता है कि हम एक्सपीरियंस करें माइनॉरिटी के जो एक सोसाइटी के अंदर रह रही हैं, या फिर एक ऐसा समुदाय जो प्रोग्रेसिव समुदाय के अंदर रह रहा है लेकिन उसने अभी तक कोई इतना, अ, वो एजेंडा हासिल नहीं किया जो उन्होंने सोचा था किसी भी, अ, किसी भी आयाम के अंदर, ठीक है। तो इसका मतलब ये हो गया। तो एक, तो हम ये स्टार्टिंग पॉइंट, कौन सा स्टार्टिंग पॉइंट हम बात कर रहे हैं, एक तो ये चीज़ देखो। अच्छा आर पे आते हैं, आर कहता है the starting point of social, the starting point, अच्छा स्टार्टिंग पॉइंट कह रहा है social criticism can be, can be very different and the different form of socialism never has a monopoly on social criticism. देखो स्टार्टिंग पॉइंट क्या हो सकता है क्रिटिसिज्म का, वो कुछ भी हो सकता है, वेरी डिफरेंट हो सकता है। सोशल हम क्रिटिसिज्म को एक, एक ही चीज़ के ऊपर नहीं रख सकते कि हम कहें कि हमें सिर्फ गरीबी हटानी है उसी का हम बार बार क्रिटिसिज्म कर रहे हैं कि कुछ हो नहीं पा रहा। क्रिटिसिज्म हर एक आयाम पे होना चाहिए, ये कह रहा है। तो हमारा ये चिक चिक के यही बोल रहा है कि यार हम बात कर रहे हैं स्टार्टिंग पॉइंट, स्टार्टिंग पॉइंट तो यहाँ से बता दें कि किसका, किसका स्टार्टिंग पॉइंट भैया, क्रिटिसिज्म का। तो यहाँ पर हम ये बोल रहे हैं इस चीज़ के ऊपर क्रिटिसिज्म की माइनॉरिटी का यहाँ पर ध्यान नहीं रख रहे हैं या फिर एक प्रोग्रेसिव एजेंडा जो उन्होंने सोचा था वो नहीं पहुँच पाए हैं। तो हमारा पहला पहला जो सेंटेंस किससे स्टार्ट होगा, आर से। तो यहाँ पर आर वाले आपके सामने दो दिख रहे हैं, आर पी और आर क्यू। अच्छा पहले आ जाते हैं आर पी आएगा या आर क्यू आएगा, आर पी पे देखते हैं। आर पी जैसे हमारे हमने बात कर ली कि स्टार्टिंग पॉइंट जो हो सकता है क्रिटिसिज्म का वो कुछ भी हो सकता है, एक आ, कुछ भी सोशल क्रिटिसिज्म कुछ भी हो सकता है। हम उसे एक, एक, एक ही क्रिटिसिज्म पे नहीं रख सकते कि हाँ सिर्फ एक का ही हमें क्रिटिसिज्म करना और बाकियों का हमें करना ही नहीं है। या स्टार्टिंग पॉइंट ये रहा, ये starting point can be experience. Starting point हम ये भी कर सकते हैं कि हम माइनॉरिटी के बाद बारे में बात करें सोशलिज्म के ऊपर, ये मैंने आप लोगों को बताया। अच्छा, विद इन और after post modernism, post modernism a grand unifying theory no longer seems possible. The, this idea no, this, this does not exclude the possibility or the necessity of dialogue. अच्छा, एक मॉडर्नाइजेशन का जब युग चल रहा था या उसके बाद कोई एक जो धारणा रखी गई थी ना कि सभी लोग एक जैसे हो जाएंगे, वो हुआ नहीं, ठीक है, ये वाली बात हो रही है। तो आर के बाद पी एक बेस्ट आंसर रहेगा हमारे लिए, तो आर के बाद पी हमारा यानी इसमें आ जाएगा सेकंड। अच्छा पिछले वाला मैंने बता दिया था ना, पिछले में क्या आएगा, एस, एस से स्टार्ट होगा तो इसके में यहाँ पर आएगा, क्लियर यहाँ पे, ओके।
नाइनटीन और ट्वेंटी क्वेश्चन है, नाइनटीन क्वेश्चन है आपके सामने एक्टिव पैसिव, और ट्वेंटी क्वेश्चन जो है वो आपको डायरेक्ट इनडायरेक्ट करना है। अच्छा नाइनटीन पे चलते हैं। Rohan was not told about the email, क्या आएगा? The email was not told, गलत है यहाँ पर। देयर वाज नो बडी, अरे गलत है यहाँ पर। समबडी डिड नॉट, अरे गलत है। नो बडी टोल्ड मोहन, अरे बहुत सही। Nobody told Rohan about the email. सब बच्चे कुछ यहाँ पर भी कहेंगे सर समबडी डिड नॉट में, अरे somebody did not tell Rohan about the email, sir ये क्यों नहीं हो सकता? तो भैया आप देखिए क्यों नहीं हो सकता, यहाँ पर आपके सामने बेस्ट आंसर कौन सा लगेगा, ये nobody told about the, nobody told about the email, अरे क्या बोल रहा हूँ मैं, nobody told Rohan about the email, clear यहाँ पे। अच्छा यहाँ पर देखो जरा ट्वेंटी ट्वेंटी क्वेश्चन के ऊपर ट्वेंटी कह रहा है Rohan Ram Ram said to Rohan do not do don't don't run so fast. अच्छा क्या दे रहा है, एडवाइस दे रहा है। अरे यहाँ पर तो एडवाइस में मैंने गैप छोड़ दिया यहाँ पे, ठीक है। एक बार एडवाइस वाला पकड़ लेते हैं। आस्क क्या पूछ रहा है क्या? नहीं, ये नहीं कर सकते। सेकंड क्या रिक्वेस्ट कर रहा है? अरे नहीं सर रिक्वेस्ट नहीं कर रहा। अच्छा एडवाइस वाले देते हैं, राम एडवाइस रोहन डोंट, अरे ये क्या आ रहा है, है? सेम को सेम कैसे आ गया, ये दिक्कत। अच्छा Ram advise Ram told Rohan not to run, ये रहा आपके सामने। तो ये वाले क्वेश्चन एलिमिनेशन के थ्रू हो जाते हैं। अच्छा 21 से लेके 25 तक हमें क्या करना है, क्लोज टेस्ट है। आपके सामने एक बार क्लोज टेस्ट दिया, एक बार प्यार से पढ़िए क्योंकि काफ़ी बढ़िया क्लोज टेस्ट मुझे लगा है। एक बार पढ़िए और एक बार खुद समझने की कोशिश करिए कि क्या कह रहे हैं यहाँ पे। चलिए उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों ने पढ़ लिया होगा। चलिए अब मेरी बारी है, now my turn. Language the say they say is the dash is the dash through which human being perceive the world. Perceive का मतलब होता है समझना। तो एक लैंग्वेज, वो कहते हैं भाषा, वो कहते हैं भाषा एक ऐसा ऐसा है डैश जिसके माध्यम से इंसान जो है वो दुनिया को समझता है। तो लेंस है, रिसोर्स है, सोर्स है, टेलीस्कोप है। टेलीस्कोप कहाँ से हो गया सर? टेलीस्कोप तो कट गया। सोर्स हो सकता है क्या? लेंस क्या मतलब कि लैंग्वेज एक सोर्स है क्या या रिसोर्स है? सोर्स नहीं हो सकता, सोर्स भी नहीं हो सकता। तो राइट आंसर आपका लेंस रहेगा यहाँ पे, lens is the right answer. अरे क्या कर रहा हूँ, लेंस, लेंस यहाँ पर आएगा आपके सामने। अच्छा यहाँ पर है, अगर ऐसा है, if if so English is perhaps the most dash lens, क्योंकि एक तो इससे भी पता चल जाएगा ना आप लोगों को, अरे लेंस क्यों आना था, ठीक है, लेंस इससे भी पता चल जाएगा। Lens through which to see animals, to see animals. भैया एक इंग्लिश अगर ऐसा है तो इंग्लिश जो है वो शायद द मोस्ट डिस्टर्बिंग, अरे नहीं नहीं नहीं, पॉपुलर या यूजफुल, देखिए या तो यूजफुल या डिस्टॉर्टिंग। डिस्टॉर्टिंग का मतलब तो खराब, या यूजफुल यानी महत्वपूर्ण। तो काफ़ी सारे बच्चे तो इसकी तरफ भागेंगे, नहीं भैया इसके तरफ मत भागना, राइट आंसर इज डिस्टॉर्टिंग. ऐसा क्यों सर? एक बार मैंने क्या कहा था स्टार्टिंग में, ये जो पैराग्राफ है या फिर ये कहीं जो क्लोज टेस्ट, इसको बड़े ध्यान से पढ़ना है आप लोगों को, और ध्यान से पढ़ोगे ना आप, जब ऑप्शन छांटने बैठोगे ना, आपके सामने यही उछल उछल के आ रहा होगा कि सर यही होगा यही होगा। अच्छा मैं पढ़ रहा हूँ ना, आपको धीरे धीरे पता चलता चलेगा। अच्छा थर्ड के ऊपर आते हैं, यानी ट्वेंटी थर्ड के ऊपर ये कह रहा है it has dash a cross eye viewed, cross eyed viewed of birds, beasts, fish and fowl. अच्छा इसका एक व्यू है, इसका एक व्यू है, स्थिर व्यू परपेचुएटेड, तो राइट आंसर इज थर्ड, ठीक है। अकॉम्पेंट साथ देना नहीं भैया, एक्सरसाइज नहीं, अंडर अनडेटर्ड ये नहीं हो सकता, तो आपके सामने यहाँ पर थर्ड आंसर रहेगा यहाँ पर इसका, क्लियर। अब यहाँ पर क्या रहा है, द वेरी वर्ड एनिमल, जो वर्ड है animal can, can dash the brutish and sensual, जो वर्ड है उसका मतलब देखिए कैनोट, कैनोट का मतलब होता है इसका अर्थ होना, तो एनिमल है इसका अर्थ होना, इस, इसका मतलब अर्थ होना है, ठीक है ना, तो इस मतलब बताता है, तो ये कैनोट आएगा यहाँ पर, जिसका म-, जो मतलब बताता है कि ये जो एनिमल है वो काफ़ी ज़्यादा निर्दयी है, इस वर्ड का मतलब, और ये सेंसुअल ये कामुक है। और जो animal dash implies imply baseness and vulgarity, baseness का मतलब होता है नीचता और वल्गैरिटी को दर्शाता है, तो instincts, instincts is the right answer. तो animal instincts imply baseness and vulgarity, clear यहाँ पर, तो यहाँ पर आ जाएगा आपके सामने थर्ड। तो ये तो थी हमारी नाइन्थ अगस्त सेकंड शिफ्ट को एग्जाम हुआ, अ, जो 2017 में CGL का हुआ था। उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई है तो थोड़ा बहुत हमको भी लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दो चैनल को, और ज़्यादा ही पसंद आ गए हैं तो क्या कर सकते हो, चैनल को शेयर कर सकते हो, वीडियो को भी शेयर कर सकते हो। और हाँ, सबसे इंपॉर्टेंट बात सर, इसकी पीडीएफ मिलेगी क्या? अरे बेशक मिलेगी, क्यों नहीं मिलेगी। आपको टेलीग्राम का लिंक दिया मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जाकर उसे ज्वाइन कर लीजिए, आपको बहुत सारी पीडीएफ वहाँ मिल जाएंगी। तो बस आज के लिए इतना ही रखते हैं, अगली वीडियो में मिलते हैं। Thank you for watching this video.